हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11master। तो अभी हम बात करने वाले हैं इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में होने वाले आज के टेस्ट मुकाबले के। दूसरा टेस्ट मुकाबला है, दो ही टेस्ट मुकाबले होने थे। पहला तो चलो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया रहा क्योंकि डेवन कॉनवे की सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम थी, हमने सेलेक्ट कर रखा था तो आधे ज़्यादा तो भैया हम डेवन कॉनवे की वजह से ही जीत गए थे क्योंकि डेवन कॉनवे सामने वालों के पास नहीं था, प्लस साथ में ओली रॉबिन्सन नहीं था, तो इन दोनों प्लेयर्स की वजह से हम जीत गए। अब मेन बात क्या है, यहाँ पर कई सारे बड़े नाम अब यहाँ पर नहीं खेलेंगे। ओली रॉबिन्सन को सस्पेंड कर दिया गया है, इतनी न्यूज़ तो आप सबको ही पता होगी क्योंकि वो तो भैया न्यूज़ चैनलों पर भी आ ही गया था। बट इससे बड़ी न्यूज़, केन विलियमसन नहीं खेलने वाले हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर आपको इंग्लैंड में भी चेंजेस देखने को मिल सकते हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट में, तो वो सारी की सारी डिटेल अभी हम यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। अब अगर आप देखो आपके पास सबसे पहले नए प्लेयर्स कौन-कौन से आ रहे हैं, प्लस साथ में कौन से प्लेयर्स आपके लिए बढ़िया परफॉर्म कर कर देखकर जा सकते हैं। इंग्लैंड और न्यूजीलैंड के बीच में सेकंड टेस्ट मुकाबला होने वाला है, एजबेस्टन में मुकाबला होगा। पहला मुकाबला हो रहा था कहाँ पर? पहला मुकाबला हो रहा था भैया लॉर्ड्स में, दूसरा मुकाबला होगा एज वेस्ट, एजबेस्टन में, क्योंकि इंग्लैंड में इतना ज़्यादा कोरोना बचा नहीं है तो अब ये यहाँ पर मतलब शिफ्ट कर सकते हैं ग्राउंड टू ग्राउंड। और ये शिफ्ट, ये शिफ्ट भी बहुत बड़ा शिफ्ट नहीं है, पास ही में एजबेस्टन लॉर्ड के, तो आराम से चले गए होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। साढ़े तीन बजे इंडियन टाइमिंग के हिसाब से आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। अब अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग देखोगे तो भैया सोनी लिव पर आप इस मैच को लाइव देख सकते हो। प्रीव्यू की अगर आप बात करो, पहला टेस्ट जो ख़राब हुआ ना वो रेन की वजह से हुआ। अगर वो रेन नहीं होती तो पक्का यहाँ पर कोई ना कोई आपको रिजल्ट देखने को पक्का मिलता। टॉम लेथम अब यहाँ पर कैप्टेंसी करने वाले हैं, केन विलियमसन रूल आउट हो चुके हैं। केन विलियमसन दूसरे मुकाबले में अपने आप को इसीलिए रिस्क नहीं कर रहे हैं क्योंकि भैया वर्ल्ड कप टेस्ट चैंपियनशिप बहुत बड़ा मुकाबला है, तो वहाँ पर अगर वो अनअवेलेबल हो गए तो फिर न्यूजीलैंड की टीम को बहुत बड़ा सेटबैक होने वाला है। तो इसलिए मैनेजमेंट ने यही डिसीज़न लिया है कि चलो आप ये वाला टेस्ट रहने दो, आप अगला वाला खेलना। अब यहाँ पर अगर हम बात करें जो रूट की कैप्टनसी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा बातें हो रही हैं कि क्या ये लॉर्ड्स वाला टेस्ट मतलब जीतने के लिए खेल सकते थे। अब 278 रन दो सेशन में बनाना मतलब इतने ज़्यादा मुश्किल भी नहीं है, बट मैं तो कह रहा हूँ कि भैया बिल्कुल सही करा है इन्होंने। मैं तो जो रूट के साथ ही हूँ क्योंकि चलो ठीक है इंटरेस्ट ख़त्म हो गया था मुकाबले का, क्योंकि जब पता लग गया था कि भैया इंग्लैंड ने अपने दरवाजे बंद कर दिए कि भैया हम तो नहीं जीतने वाले हैं, हम तो ड्रॉ के साथ ही जाएंगे। अब मेन प्रॉब्लम क्या है कि भैया वहाँ पर ये हुआ कि सब के सब सोच रहे थे कि भैया आके मारो मारो मारो, उनके पास प्लेयर्स ही नहीं थे मारने वाले। बेन स्टोक्स होते, जॉस बटलर होते, जो, जॉनी बेयरस्टो होते, तो यहाँ पर ना ये सारे के सारे प्लेयर आपको ऐसे दिखते कि भैया हाँ ये जा रहे हैं स्कोर के लिए 278 के लिए। और फिर वहाँ पर आपके पास अगर जोफ्रा आर्चर, तो अगर इनका फर्स्ट squad होता ना ये, तो पक्का टीम जाती इस 278 के पीछे, बट अभी के लिए नहीं। जो रूट की बैटिंग के ऊपर भी बातें हो रही हैं बहुत ज़्यादा कि भैया बैटिंग इतनी ज़्यादा बढ़िया क्यों नहीं कर पा रहे हैं। pitch report की अगर आप बात करो, क्लासिक टेस्ट पिच है, आपको सीम स्विंग दोनों देखने को मिलेगी, प्लस साथ में आपको स्पिनर्स भी यहाँ पर आपको पार्ट लेते हुए दिखेंगे। तो डोमिनिक बेस या नहीं तो जे लीच में से कोई एक प्लेयर आपको यहाँ पर बढ़िया करता हुआ दिख जाएगा। मिचेल सैंटनर की इंपॉर्टेंस भी यहाँ पर इस मुकाबले में बढ़ जाएगी। अब अगर आप इंग्लैंड की बात करो, Rory Burns, Dom Sibley, Zak Crawley, Joe Root, Ollie Pope, इन ऊपर के पास तो कोई भी नहीं चेंज करने वाले हैं। अब देखो डैन लॉरेंस की इंपॉर्टेंस आज के मुकाबले में बढ़ने वाली है। फिर उसके जे ब्रेसी, डोमिनिक बेस या तो जेक लीच, अगर लीच खेलता तो लीच के साथ जाएंगे। अब अगर आप देखो तो यहाँ पर ओली स्टोन खेल सकता, नहीं तो मार्क वुड। मार्क वुड वापस आता है, वैसे मार्क वुड के कम चांसेस हैं क्योंकि आपने पिछले मुकाबले में भी देखा कितनी बार वो डगआउट में जा रहे थे, कितनी बार। तो वही वाली बात थी कि भैया इतना बढ़िया फील नहीं कर रहे थे, तो इस वजह से बार बार डगआउट पे डगआउट में जा रहे थे। तो हो सकता है ओली स्टोन आपको आता हुआ दिख जाए। स्टुअर्ट ब्रॉड, जेम्स एंडरसन, अब इन प्लेयर्स की इंपॉर्टेंस और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब अगर आप नीचे आओगे ना, नए प्लेयर्स के stats के ऊपर हम डिस्कस करेंगे क्योंकि पुराने तो आपने देख ही रखे हैं, ठीक है। अब डैन लॉरेंस आपको पता है क्या कर रहा है क्या नहीं। जैक लीच की अगर हम बात करें, 16 मैचेस में रन 273, हाईएस्ट स्कोर 92 का है, ओवर 617, विकेट 62, 5 विकेट हॉल दो बार। और हेड टू हेड की अगर आप बात करोगे, दो मैचेस खेले हैं उसमें 94, 98 ओवर्स करवाए हैं और 4 विकेट चटकाई हैं। उसके बाद क्रेग ओवरटन के खेलने के कम चांसेस हैं अभी के लिए। नीचे आओगे तो ओली स्टोन आपको देखने को मिलेगा। इस ग्राउंड के ऊपर दो दो इनिंग खेली हैं, ज़्यादा कुछ करा नहीं है, बट आपके लिए एक बढ़िया player, right arm fast bowler. और अगर मार्क वुड खेलता तो आप आराम से मार्क वुड को ट्राई कर सकते हो। अब अगर हम न्यूजीलैंड की बात करें, टॉम लेथम आपके पास है, डेवन कॉनवे, Will Young, उसके बाद Ross Taylor, Henry Nicholls, BJ Watling, उसके बाद कॉलिन डी ग्रैंडहोम। अब ये हो सकता है कि भैया यहाँ पर कॉलिन डी ग्रैंडहोम को ये बाहर निकाल दे, बट ऐसा कोई न्यूज़ आई नहीं है तो कम चांसेस है। मैट हेनरी, फिर उसके बाद अगर आप देखो नील वैगनर आपके पास है, एजाज पटेल और यहाँ पर ट्रेंट बोल्ट। अब दो चेंजेस तो सीधे सीधे यही हो गए कि भैया एजाज आएगा और ट्रेंट बोल्ट आएगा। मैट हेनरी का एक बहुत बढ़िया ऑप्शन आपके पास देखने को मिलेगा। तीन चेंजेस ये और एक एक्स्ट्रा बैट्समैन को बैट्समैन के साथ नहीं जा रहे हैं, एक Will Young के साथ जा रहे हैं। Will Young is also a good pick. तो अब यहाँ पर आ जाओ, यहाँ पर हम देखते हैं कौन कौन से। Will Young दो मुकाबलों में 48 रन करे हैं, हाईएस्ट स्कोर 43 का है और किसे रिप्लेस कर रहे हैं, केन विलियमसन को Will Young replace कर रहा है। उसके बाद नीचे अगर आप आओगे, एजाज पटेल के stats भी दिखा दूंगा और ट्रेंट बोल्ट के भी। ट्रेंट बोल्ट की अगर आप बात करो भैया, इस टीम के खिलाफ 48 विकेट चटका रखी हैं, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। मैट हेनरी की अगर आप बात करो, इस टीम के खिलाफ 9 विकेट चटका रखे हैं तीन मुकाबलों में। प्लस एजाज पटेल की अगर हम बात करें, हो सकता है काइली जेमिसन भी ना खेले क्योंकि रेस्ट दिया जाएगा काइली को।
यहाँ पर सऊदी को। हो सकता है सऊदी मतलब काइली को ना मिले रेस्ट, हो सकता है सिर्फ और सिर्फ सऊदी को मिले, बट अभी के लिए चांसेस यही हैं, न्यूज़ यही निकल कर आ रही है कि भैया यहाँ पर हम दोनों ही प्लेयर्स को रेस्ट देने वाले हैं, क्योंकि हमारे लिए जो सबसे बड़ी सीरीज़ होने वाली है, सबसे बड़ा मुकाबला जो होने वाला है वो होने वाला है वर्ल्ड कप टेस्ट चैम्पियनशिप, उसके ऊपर हम ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, साफ साफ बता दिया गया है मतलब यहाँ पर। अब अगर आप देखोगे आपके पास जो और प्लेयर हैं, और हाँ मैंने आपको ये बोला मिचेल सैंटनर, मिचेल सैंटनर का आ, मैं भूल गया था कि हाँ यार उसे तो लग गई थी, वो भी नहीं खेलेगा, तो यहाँ पर आपको मिचेल सैंटनर भी देखने को नहीं मिलेगा। तभी यहाँ पर एजाज पटेल की एंट्री आपको देखने को मिल रही है। अब मिचेल सैंटनर तो शायद आपको ना वर्ल्ड कप टेस्ट चैंपियनशिप के मुकाबले में भी देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि आपने देखा होगा जब उसने आखिरी ओवर करवाया था ना अपना, वहाँ पर भैया उसकी उंगली में से खून निकल रहा था और स्टिल वो करवा रहा था क्योंकि इनके पास स्पिनर था ही नहीं। फिर उसके बाद केन विलियमसन आए बॉलिंग करवाने के लिए, और जो ज़्यादा दिक्कत हुई है उनकी एल्बो में वो उस बॉलिंग की वजह से हुई है, बैटिंग की वजह से नहीं हुई है। तो वो देखकर चलना, उनको अभी के लिए एल्बो की दिक्कत है और अभी से नहीं है, पिछले एक डेढ़ दो साल से दिक्कत वो वापस आ जा रही है। न्यूजीलैंड की टीम की अगर आप बात करो, टॉम लेथम, डेवन कॉनवे दोनों प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर केन विलियमसन खेलेंगे नहीं, रॉस टेलर की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है, हेनरी निकोलस की इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है इस मुकाबले में। बीजे वॉटलिंग एक बढ़िया पिक रहेंगे, कॉलिन डी ग्रैंडहोम क्या पता इतना बढ़िया परफॉर्म कर पाए या ना कर पाए आज के मुकाबले में, बट ऑलराउंडिंग सेक्शन में आपके पास शायद एक ही प्लेयर रहने वाला है, कॉलिन डी ग्रैंडहोम, तो कॉलिन डी ग्रैंडहोम के ऊपर ही ज़्यादा प्लेयर्स फोकस करने वाले हैं। यहाँ पर इन दोनों प्लेयर्स को रेस्ट देने का पूरे के पूरे चांसेस हैं कि भैया जेमिसन और सऊदी को रेस्ट देने वाली है टीम। वैगनर का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा, नील वैगनर आपको खेलता हुआ दिखेगा। पच्चीस रन की पारी रही थी। अब ये देखो, ये पारी तो छोड़ो भैया, ये बॉलर्स जो अटैक रहेगा ना इनका भी थोड़ा सा हल्का आपको देखने को मिलेगा। अब पिछले मुकाबले में जेम्स एंडरसन ने दो विकेट चटकाई, ओली ने चार। अब जो मेन इनका प्लेयर था पिछले मुकाबले का, उससे तो भैया सस्पेंड ही कर दिया, सीधा सीधा बाहर ही कर दिया। मार्क वुड आपके पास है, मार्क वुड के खेलने के कम चांस हैं। जो रूट आपको स्पिन मतलब एज अ स्पिनर ही आपको देखने को मिलेगा, जो रूट ज़्यादा। और उसके बाद अगर आप देखो जैक लीच खिला लेती है टीम, तो जैक लीच को हम भी खिलाएंगे। फिर रोरी बर्न्स आपके पास हैं, जैक क्राउली आपके पास हैं। जैक क्राउली इतना बढ़िया परफॉर्म कर ही नहीं पा रहा है, डोमिनिक सिबली की परफॉर्मेंस आपको ज़्यादा इंपैक्टफुल देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद जो रूट आपके पास है, फिर उसके बाद अगर आप देखो तो ओली पोप, ओली पोप ने बाईस रन की पारी खेली, इतनी ज़्यादा बढ़िया लगी नहीं मुझे पारी। उसके बाद 42 रन की ओली रॉबिसन की पारी, रॉबिसन खेलेगा ही नहीं, बार बार रॉबिसन ही आ रहा है क्योंकि बहुत बढ़िया पारी रही थी इसकी। अब देखो डैन लॉरेंस का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा, आपके लिए स्पिनर एक बढ़िया स्पिनर है, स्ट्रेट स्ट्रेट इतनी ज़्यादा स्ट्रेट भी बॉलिंग नहीं करवाते, बट स्टिल आपके पास एक ऑप्शन है कि आप ट्राई कर सकते हो इसे। फिर उसके बाद स्टुअर्ट ब्रॉड और जेम्स एंडरसन। अब अगर आप देखो सऊदी जेमिसन दोनों ही नहीं खेलेंगे। इसके अलावा वैगनर ने एक विकेट चटकाई थी, वैगनर खेलता हुआ आपको दिख जाएगा। मैट हेनरी आएगा, कई सारे चेंजेस आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर लेथम कॉनवे ने फिर से ठीक ठाक पारी खेली ओपनिंग में, रॉस टेलर ने बढ़िया परफॉर्म कर दिया। और उसके बाद लंच हो गया था, लंच के बाद इन्होंने भैया बोल्ड डिक्लेरेशन कर दी थी कि हम कर रहे हैं डिक्लेयर। मार्क वुड जो रूट को एक विकेट मिली पिछले मुकाबले में, उसके बाद ब्रॉड को एक विकेट मिली थी, वहाँ पर एंडरसन को विकेट नहीं मिली और ओली रॉबिन्सन तो फिर वही वाली बात है ना कि ओली रॉबिन्सन को तो टीम खिलाने ही नहीं वाली है। और डोमिनिक सिवली आपके पास है, रोरी बर्न्स आपके पास है, दोनों प्लेयर्स इंपॉर्टेंट और यहाँ पर जो रूट और यहाँ पर ओली पॉप। अब एक चीज़ देखो, रोरी बर्न्स और डोमिनिक सिबली को ले लेना। जैक क्राउली आज के मुकाबले में रिस्की होने वाला है, ग्रैंड लीग में पक्का ट्राई करना, स्मॉल लीग में नहीं, स्मॉल लीग में बहुत ज़्यादा रिस्क होने वाला है क्योंकि सामने वाले प्लेयर ना, सामने वाले बॉलर्स अच्छे हैं, बट ये हो सकता है कि सामने वाले बॉलर्स को टैकल कर ले यहाँ पर जैक क्राउली, तो वो देखकर चलना। अभी के लिए सबसे पहले हम टीम डिस्कस कर लेते हैं, अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा। telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहीं से आपको telegram पर जुड़ना है। अब अगर आप देखो आपके पास प्लेयर्स कौन-कौन से हैं जिनके ऊपर आप फोकस कर सकते हो, प्लस नए प्लेयर्स के ऊपर भी हमें ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। बॉलर्स आपको इस मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा सकते हैं। चौथी इनिंग के स्पिनर्स के ऊपर ज़्यादा फोकस करना। बीजे वॉटलिंग ऑब्वियस सी चॉइस है और कोई ऑप्शन ही नहीं है आपके पास। जे ब्रेसी ही खेलने वाला है, सैम बिलिंग के बहुत कम चांसेस हैं। हाँ, अगर सैम बिलिंग खेल जाता तो फिर सीधा सीधा सैम बिलिंग रख लेना, बट बहुत ही ज़्यादा कम चांसेस हैं। जो रूट हो गया यहाँ पर, डेवन कॉनवे हो गया और यहाँ पर रोरी बर्न्स, ये तीन प्लेयर्स तो ऐसे हैं जो आपको लेने ही लेने पड़ेंगे। अब क्या पांच ऑलराउंडर के साथ हम जा सकते हैं? हाँ जा सकते हैं, और सॉरी पांच बैट्समैन के साथ हम जा सकते हैं, हाँ जा सकते हैं। इसमें हेनरी निकोलस एक सेफ ऑप्शन रहेगा और उसके बाद अगर आप ढूंढ रहे हो तो टॉम लेथम के साथ जाना, पांचवा ऑप्शन आपके पास टॉम लेथम हो जाएगा। अब यहाँ पर एक ऑप्शन ये है कि शायद डोमिनिक बेस खेल जाएगा, अगर तो बेस खेलता तो बेस के साथ जाएंगे, नहीं खेलता है तो फिर आपके पास ये लास्ट ऑप्शन बचता है कॉलिन डी ग्रैंडहोम का, और कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है। वैसे डोमिनिक बेस खेल जाए तो मेरे हिसाब से तो भैया बेस आपके लिए ज़्यादा सेफ रहेगा एज़ कंपेयर टू कि आप कॉलिन डी ग्रैंडहोम को लेकर जाओ। इतना बढ़िया मुझे इम्पैक्टफुल बॉलिंग पिछले मुकाबले में भी नहीं लगी। टिम साउदी के खेलने के कम चांसेस हैं, साफ साफ बोल दिया गया है कि भैया रेस्ट देने वाले हैं हम यहाँ पर। जेमिसन आपके पास है, फिर जेम्स आपके पास, सॉरी जेमिसन के भी कम खेलने के चांसेस हैं। यहाँ पर मार्क वुड भी टीम बाहर निकाल देगी। यहाँ पर नील वैगनर, स्टुअर्ट ब्रॉड को रखना थोड़ा सा ज़्यादा रिस्क होने वाला है इस मुकाबले में, बट स्टिल मैं रिस्क लूँगा वो वाला, क्योंकि भैया बहुत बड़ा नाम है, ऐसे आप इन प्लेयर्स को ड्रॉप नहीं कर सकते हो। उसके बाद एक ऑप्शन आपके पास और रह जाएगा, मैट हेनरी ले लो या एजाज पटेल ले लो। अब एक स्पिनर आपके पास एटलीस्ट होना चाहिए दोनों टीम्स का, मैं तो कह रहा हूँ एटलीस्ट एक स्पिनर तो रखो ही रखो। तो ये होगा कि अगर डोमिनिक बेस खेल जाता है, मानकर चलो जैक लीच को टीम नहीं खिलाती यहाँ पर डोमिनिक बेस, तो मेरे पास दोनों टीम्स का एक एक स्पिनर हो जाएगा और फिर मैं बहुत ज़्यादा सेफ हो जाऊँगा कि जी कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर अभी के लिए ये कर कर चल रहे हैं कि एजाज पटेल और मान कर चलो डोमिनिक बेस ही खेलेगा, क्योंकि बेस का टूर्नामेंट अपनी टीम के लिए बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है, बॉलिंग से नहीं रहा है बट बैटिंग से बहुत ज़्यादा बढ़िया रहा है। और अभी के लिए इंग्लैंड को ऐसा ऑलराउंडर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, वो जो आकर स्पिनिंग भी करवा दे, बहुत ज़्यादा ओवर करवा दे स्पिन के, और यहाँ पर बैटिंग भी कर कर दे जाए। तो उस हिसाब से डोमिनिक बेस के बहुत ज़्यादा खेलने के चांसेस हैं। और यहाँ पर मैं एक एक्स्ट्रा बैट्समैन लेकर जा रहा हूँ, न्यूजीलैंड फेवर करोगे या इंग्लैंड, वो आपके ऊपर है। मुझे अभी के लिए न्यूजीलैंड के बैट्समैन बहुत ज़्यादा इम्पैक्टफुल लगे हैं।
तो मैं ये सोच रहा हूँ कि भैया न्यूजीलैंड और टॉम लेथम या नहीं तो हेनरी निकलस में से दोनों में से कोई एक प्लेयर वो आपके ऊपर है। अभी के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं टॉम लेथम के साथ जा रहा हूँ, आप हेनरी निकलस के साथ भी जा सकते हो। हेनरी निकलस ज़्यादा सेफ रहेगा मेरे हिसाब से। टॉम लेथम के ऊपर कैप्टनसी है तो मैं ये सोच रहा हूँ कि शायद टॉम लेथम इस मुकाबले में और भी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म आपको करता हुआ दिख सकता है। कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी आराम से बॉलर्स को दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है बॉलर्स को कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी देने में। अब यहाँ पर एक चेंज और कर सकते हो, ओली स्टोन को अगर आप पिक करना चाहते हो ना तो ओली स्टोन को पिक कर सकते हो। मैं अभी के लिए वैगनर के साथ जाता रहा हूँ, बट यहाँ पर मैट हेनरी का भी एक सेफ ऑप्शन आपके पास रहेगा बॉलिंग सेक्शन में। कैप्टनसी वाइज कैप्टनसी अभी के लिए सेफ ही रखते हैं, अभी के लिए इतना रिस्क नहीं लेते हैं। अभी के लिए क्या करते हैं कि भैया यहाँ पर कैप्टनसी देते हैं जो रूट को, और वाइस कैप्टनसी आप किसी बॉलर को देना चाहते हो बॉलर को दे जाओ, क्योंकि बॉलर बढ़िया परफॉर्म कर कर आपको देकर जा सकता है। नॉर्मली वाइस कैप्टनसी इस मुकाबले में मतलब एक फेवर ऐसा नहीं होने वाला कि हाँ जी हमारे पास सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन है, तो जैसे ओली रॉबिन्सन खेल जाता तो वो था कि भैया ज़्यादातर प्लेयर उससे कैप्टनसी देने वाले थे, बट वैसा होगा नहीं, वो खेलेगा नहीं। यहाँ पर वाइस कैप्टनसी डेवन कॉनवे को अभी के लिए दे रहा हूँ, बट ये बहुत बड़ा रिस्क है, ये मुझे मेरा मन भी नहीं कर रहा सही मैं बताऊँ तो डेवन कॉनवे को। यहाँ पर ट्रेंट बोल्ट को दे जाते हैं, ट्रेंट बोल्ट का रिस्क तो है बट चलो रख लेते हैं रिस्क, कोई दिक्कत नहीं है, रिस्क लोगे तभी मज़ा आएगा। अब सबसे पहले टीम की अगर आप बात करो, Devon Conway as a captain, vice captaincy Rory Burns. अब एक चीज़ देखो, चार बॉलर्स तो यहाँ पर भी मैंने पिक करे हैं, बट मेन क्या है कि मैंने यहाँ पर पांच बैट्समैन पिक करे हैं। आप नहीं करना चाहते हो पांच बैट्समैन पिक ना मत करो, मुझे ही पता है पांच बैट्समैन शायद इतना ज़्यादा सेफ ना हो, बट स्टार्टिंग के कुछ दिनों मतलब स्टार्टिंग के दो दिन ना आपके लिए बैट्समैन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, इसीलिए मैंने बैट्समैन रखे हैं। Devon Conway as a captain, vice captaincy Rory Burns, उसके बाद जो रूट, उसके बाद यहाँ पर लेथम आपके पास है, Henry Nicholls, BJ Watling, Colin de Grandhomme आपके पास है, जेसन यहाँ पर जेम्स एंडरसन आपके पास है, उसके बाद स्टुअर्ट ब्रॉड, नील वैगनर और यहाँ पर मार्क वुड। मार्क वुड खेलेगा नहीं खेलेगा रिस्क है मार्क वुड के ऊपर, नहीं तो अगर पक्का हो जाता कि मार्क वुड खेल रहा है तो भैया मार्क वुड को ही मैं लेकर जाता, बट कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ कि मार्क वुड खेलेगा, तो बहुत कम चांसेस हैं कि भैया यहाँ पर आपको मार्क वुड खेलता हुआ दिखेगा। और एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, चार मुकाबले हुए हैं काउंटी क्रिकेट के इस ग्राउंड के ऊपर, उसमें मैक्सिमम विकेट पूरी की पूरी चालीस गिर चुकी हैं। बहुत बढ़िया बॉलर्स की परफॉर्मेंस रही है। पहले मुकाबले में अगर आप देखोगे तो तीस विकेट्स गिरी थी, बस तीस, और पहले इनिंग में रन इतने मुझे तो बनते हुए दिखे नहीं। वन एटी नाइन पर डर्बीशायर की टीम पूरी ऑल आउट हो गई थी पहली इनिंग में, दूसरी इनिंग में टू फोर्टी फोर, तीसरी इनिंग में अगर आप देखो तो टू ट्वेंटी वन बने और चौथी इनिंग में सात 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 रन, क्योंकि रन ही सात चेस करने थे। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ईसेक्स के खिलाफ मुकाबला हुआ था, उसमें कितनी तैंतीस विकेट गिर गई थी और एक मुकाबले एक इनिंग में तीन सौ के करीब रन बन गए थे, टू नाइन्टी फाइव। और पहली पहली इनिंग में टीम्स ने बढ़िया परफॉर्म करा था, दूसरी दूसरी इनिंग में इतना बढ़िया नहीं, बट यहाँ पर बैट्समैन बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा सकते हैं, क्योंकि आखिरी के जो दो मुकाबले हुए ना वहाँ पर तीन सौ तीन सौ रन बने। हाँ बॉलर्स ने पॉइंट्स अर्न करे हैं, बट आपको बैट्समैन ने बहुत ज़्यादा बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर गए हैं, तो उस हिसाब से देखना बैट्समैन को आराम से फेवर कर सकते हो। प्लस साथ में आपके पास स्पिनर का एक ऑप्शन रहेगा, भैया स्पिनर ने भी बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है। अब अगर आप देखो तो यहाँ पर वाइट एक प्लेयर था जिसने बढ़िया परफॉर्म करा है और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एल नॉर्वेल भी आपके लिए फास्ट बॉलर ही है। चौथी इनिंग में मैं एक बार देख रहा हूँ कि भैया यहाँ पर डी ब्रिग्स ने वही है भैया, स्पिनर्स भी आपको बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जा सकते हैं, तो एक एक्स्ट्रा बैट्समैन लेकर जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बीजे वॉटलिंग, रॉस टेलर, फिर उसके डेवन कॉनवे, डी सिबली, उसके बाद रोरी बर्न्स और ओली पॉप। पहली इनिंग के एक्स्ट्रा बैट्समैन लेकर जाना जो टीम पहली इनिंग में बैटिंग करने वाली है। एंडरसन आपके पास है, बोल्ट आपके पास है, उसके बाद वुड आपके पास है, ओली स्टोन। ये पूरी की पूरी टीम आपके लिए ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। तीसरी टीम की अगर आप बात करो, थोड़ी सी ज़्यादा रिस्की टीम है। यहाँ पर मैंने दोनों स्पिनर्स रखे हुए हैं, दोनों टीम्स में से जो एक एक स्पिनर खेलने वाला है उन दोनों को रखा हुआ है। आप एक चीज़ कर सकते हो, यहाँ पर या तो नील वैगनर को ड्रॉप कर दो या नहीं तो स्टुअर्ट ब्रॉड या तो जेम्स एंडर में से एंडरसन में से कोई एक प्लेयर को ड्रॉप कर कर एक एक्स्ट्रा बैट्समैन लेकर जा सकते हो। तो एक्स्ट्रा बैट्समैन ले जाओ, बैट्समैन आपके लिए बढ़िया परफॉर्म कर कर देकर जाने वाले हैं इस मुकाबले में। बीजे वॉटलिंग, उसके बाद यहाँ पर टॉम लेथम आपके पास है, कैप्टनसी जो रूट, फिर उसके डेवन कॉनवे, रोरी बर्न्स, उसके बाद यहाँ पर डोमिनिक बेस आपके पास है, Anderson, Broad, Wagner, vice captaincy Boult और यहाँ पर एजाज पटेल। पूरी की पूरी टीम आपके लिए small league small grand league favourable team है। अपडेट आपको telegram पर देखने को मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।